कल दिनांक 9 अप्रैल 2023 को होने वाली फॉरेस्ट गार्ड परीक्षा, उत्तराखंड वन बीट अधिकारी परीक्षा के लिए आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो अच्छे से दोस्तों आपको अपना पेपर देना है। फॉरेस्ट गार्ड का रिजल्ट भी दोस्तों बहुत जल्दी आ जाएगा और उसके बाद दोस्तों जैसे अभी पटवारी में हो रहा है कि सीधे दोस्तों जैसे कि सीधे दौड़ भी हो रही है और डीबी भी हो रहा है, तो वहाँ भी दोस्तों आपका वैसा ही होगा। फॉरेस्ट गार्ड में दोस्तों ऐसा ही हो सकता है, क्योंकि दोस्तों जिस तरह से यूके पीएससी करा रहा है दोस्तों ऐसा ही हो सकता है उसमें भी। तो कल को दोस्तों एग्जाम है और एग्जाम के लिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। दोस्तों यूपी PCS का रिजल्ट कल घोषित कर दिया दोस्तों, अंतिम परिणाम कल दोस्तों सात अप्रैल को घोषित कर दिया है। मेरा दोस्तों ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपको भी दोस्तों मोटिवेशन मिले और उत्तराखंड में दोस्तों जो अभी तो फिलहाल जो हमारे यहाँ मेंस हो गया है उसका रिजल्ट आएगा, फिर उसके बाद इंटरव्यू होगा। तीन सौ अठारह पद दोस्तों उसमें है अपर PCS में और लोअर PCS का भी दोस्तों रिजल्ट आने वाला है। और मेरा दोस्तों मकसद यही है कि आपको तो थोड़ा इसमें मोटिवेशन मिले और आने वाले समय में दोस्तों इस साल जो है अपर PCS लोअर PCS की भी पोस्ट आने वाली हैं। तो यूपी PCS में आगरा की दिव्या टॉपर बनी और उत्तराखंड के देहरादून की रहने वाली आकांक्षा गुप्ता उत्तराखंड की बेटी को भी दोस्तों इसमें चौथा स्थान मिला है, चौथी रैंक दोस्तों उनकी इसमें है देहरादून की रहने वाली आकांक्षा गुप्ता की। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पर यूपी PCS 2022 एसडीएम टॉपर लिस्ट। तो ये देखिए टॉप टेन में दोस्तों इसमें जो है टॉप टेन में दोस्तों आठ महिलाएं हैं। कुमार गौरव दोस्तों देखिए पांचवी रैंक इनकी है दोस्तों, ये उत्कर्ष क्लासेस जोधपुर वाले दोस्तों कुमार गौरव सर नहीं है, ये दोस्तों कुमार गौरव दूसरे हैं जो कि अंबेडकर नगर के हैं। तो कुमार गौरव का दोस्तों नाम सुनते ही एक अलग ही जोश आता है। और बाकी देखिए दोस्तों ये पूरी लिस्ट है। और उत्तराखंड में भी दोस्तों जब PCS का रिजल्ट आएगा तब दोस्तों जैसे हमारे यहाँ तीन सौ अठारह पद हैं, तीन सौ चौदह पद हैं, जितने भी पद हैं यहाँ भी दोस्तों आपको दूसरे राज्य के लोग देखने को मिलेंगे PCS में। ये है दोस्तों यहाँ पर पूरा रिजल्ट। और यूकेपीएससी भी दोस्तों अब हर साल जो है PCS कराने वाला है और सिलेबस भी दोस्तों उत्तराखंड में यहाँ पर बदल रहा है। सिलेबस भी दोस्तों अब यूपीएससी लेवल का यहाँ पर होने वाला है। तो दोस्तों आपको यूपीएससी लेवल की तैयारी करनी होगी और जो यूपीएससी लेवल की तैयारी करेगा तो अन्य राज्य के जो अभ्यर्थी होते हैं उनको भी इसमें फ़ायदा मिलेगा। और दोस्तों आप यूपीएससी लेवल की तैयारी कर लेते हैं तो आप भी दोस्तों दूसरे राज्य की जो PCS परीक्षा होती है उसे आप भी दोस्तों पास कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों ये पूरा रिजल्ट है। यहाँ पर देखिए इस तरह से दोस्तों आपका भी नाम आएगा, इस तरह से रोल नंबर होगा, नाम होगा, कैटेगरी होगी, बाकी यहाँ पर जो है इस तरह से लिखा होगा। उत्तराखंड में दोस्तों तीन सौ चौदह पद हैं और यहाँ पर भी दोस्तों बहुत जल्दी उसका भी रिजल्ट आएगा, फिर इंटरव्यू होगा, उसके बाद फाइनल रिजल्ट आएगा। बाकी दोस्तों आप लोग तैयारी करते रहिए। लोअर PCS का दोस्तों रिजल्ट बहुत जल्दी देखने को आपको मिल सकता है। अगस्त में दोस्तों उसकी परीक्षा हो गई थी, फिलहाल दोस्तों अभी उसका रिजल्ट का इंतजार चल रहा है। तो ये थी दोस्तों आज की जानकारी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जो है इससे थोड़ा बहुत मोटिवेशन जरूर मिला होगा। बाकी आप लोग अपनी तैयारी करते रहिए। के पास भी दोस्तों तैयारी के मौके हैं, या तो दोस्तों आप सीधे ही बड़े लेवल की तैयारी कर सकते हैं, या फिर दोस्तों आप पहले एक जॉब में घुस जाइए, वहाँ दोस्तों बिल्कुल सेट हो जाइए, उसके बाद ताकि आपको दोस्तों आर्थिक मजबूती मिले। आर्थिक मजबूती भी बहुत ज़्यादा जरूरी है। और उसके बाद दोस्तों आप जितना आपको समय मिलता है उसके बाद दोस्तों आप अपनी तैयारी बड़े लेवल की भी कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनमें जो एज रहती है वो बयालीस साल तक एज रहती है। तो ये थी आज की जानकारी। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में।